Hello students, good morning. Today we are going to see the chapter number 2 or poem 2 from Purak Vachan Hindi Jallianwala Bagh में Vasant, जिसकी लेखिका है सुभद्रा कुमारी चौहान। अब इस ये जो पोएम है, ये जो कविता है, ये कविता में Jallianwala Bagh में जो निहत्थी प्रजा पर अंग्रेज़ों द्वारा जो बर्बरता से गोलीबारी की गई थी और उनमें हजारों लोग मारे गए थे, जिसमें बच्चे, युवा, वृद्ध सभी का समावेश होता है। तो यहाँ की धरती इन लोगों के खून से रंगी हुई है। तो कवयित्री मतलब ये जो कवि है, तो Jallianwala Bagh की गोली चालन का जो मार्मिक दृश्य था उसका वर्णन यहाँ पे किया हुआ है। तो today we are going to see the first three stanzas of this poem. The first stanza is like that, is like this. यहाँ कोकिला नहीं काक है शोर मचाते, काले काले कीट भ्रमर कर भ्रम उपजाते, कलियाँ भी अधखिली मिटी है कंटक कुल से, वे पौधे वे पुष्प शुष्क है अथवा झुलसे। अब ये जो स्टेंजा है इसमें कवयित्री क्या कहना चाहती है, तो कवयित्री कहना चाहती है कि Jallianwala Bagh का मार्मिक वर्णन करती है और उसका मार्मिक वर्णन करते हुए वो कहती है कि हे ऋतुराज Vasant, अब अभी जो है Vasant ऋतु का समय है, तो Vasant ऋतु को कहती है कि यहाँ कोयल नहीं कूकती है, मतलब यहाँ कोयल आके आवाज़ नहीं करती है, बल्कि उसके बदले यहाँ कौवे शोर मचा रहे हैं। यहाँ काले रंग के अनेक कीड़े मकोड़े हैं जिनसे यहाँ भंवरों ने हो, भंवरों के होने का भ्रम भी होता है। तो काले काले कीट मतलब ये जो काले काले कीट जो है उनको देखकर ऐसा लगता है कि वो काले काले कीट नहीं, लेकिन जो भंवरे है, भ्रमर है, वो यहाँ पे है, ऐसा भ्रम हम सबको हो रहा है। यहाँ जो अधखिली कलियाँ है वो भी दिखाई देती है और वे कांटों की जाति वाली झाड़ियों पर है और वे पौधे और वे फूल सूख गए हैं या झुलस गए हैं। तो यहाँ कवि क्या करती है कि यहाँ अधखिली मतलब कलियाँ जो पूरी खिली नहीं है वो दिखाई देती है, और वे भी कहाँ है, अच्छे पेड़ पे नहीं, कांटों वाली जो झाड़ियाँ है वहाँ पे है, और वहाँ के जो पौधे हैं, फूल है, वो सूख गए हैं या झुलस गए या मर गए हैं, क्योंकि उनको पूरी तरह से क्या पोषण मिल रहा नहीं है। वैसे ही हमारे जो स्वातंत्र्य सेनानी थे उनको पूरा सहयोग न मिलने से हाँ वो लोग वहाँ मर गए, उनको वहाँ गोली मारी गई और वो अपने खून, उनका खून बह गया।
अब दूसरा जो स्टैंजा है उसमें कवि कहते हैं कि परिमलहीन पराग दाग सा बना पड़ा है, हाँ यह प्यारा बाग खून से सना पड़ा है। आओ प्रिय ऋतुराज किंतु धीरे से आना, यह है शोक स्थान यहाँ मत शोर मचाना। अब कवियत्री जो है यहाँ कहती है कि फूलों के अंदर सुगंधित पराग है जो मानो उसमें दाग की तरह दिखाई देता है। अब फूलों के अंदर जो पराग पराग है मतलब उसके बीज है जिससे दूसरे फूल, हाँ, वो भी अब वो सुंदर नहीं लग रहे, लेकिन वो भी अब क्या लग रहे हैं, वो भी अब जैसे चाँद में दाग, चाँद में जो कि दाग नहीं, चाँद वैसे हमको अच्छा लगता है लेकिन उनमें जो दाग रहते हैं उसकी वजह से हम कहते हैं कि चाँद में दाग है। वैसे ही फूल अच्छे हैं लेकिन फूल में जो उसकी जो पराग है वो फर, पराग जो है मानो दाग की तरह वो उसकी शोभा नहीं बढ़ा रही लेकिन उसको बहुत ही और भी बदसूरत बना रही है। यह सुंदर बगीचा जो खून से सना हुआ है, वसंत वो ऋतुराज वसंत को हाँ क्या करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि हे ऋतुराज वसंत यहाँ आइए, पर कैसे आना, धीरे से आना, शोर मचाते हुए मत आना, क्योंकि ये जो है, ये जो जगह है Jallianwala Bagh जो जगह है वो क्या है, एक शोक स्थान है। यहाँ कई लोग मारे गए हैं और ये एक ऐसी जगह है कि जहाँ लोग शोक मनाते हैं और यहाँ आकर शोर मत मचाना। उसके बाद जो तीसरा स्टेंजा है कि वायु चले पर मंद चाल से उसे चलाना, दुख की हाय है संग उड़ाकर मत ले जाना, कोकिल गावे किंतु राग रोने का गावे, भ्रमर करे गुजार कष्ट की कथा सुनावे। अब यहाँ जो कवियत्री क्या कहती है इस स्टेंजा के द्वारा कि कवियत्री कहती है कि हे ऋतुराज वसंत, वायु चल सकती है पर उसे बहुत धीमी गति से चलाना, यहाँ दुख भरी आहें सुनाई देगी आपको। हाँ, मतलब दुख भरी आहें मतलब यहाँ लोग तड़प तड़प कर मरे हैं, लोगों की दुखों की यहाँ आहें निकली है। तो आप जब भी इधर आओगे, हाँ, जब भी आपकी वायु धीमी गति से चलेगी तब आपको यहाँ दुख भरी आहें सुनाई देगी, पर तुम इन आहों को अपने संग उड़ाकर मत ले जाना। क्यों इन आहों, जब तुम आते हो तो इन आहे, ये जो आहें है उनको आपके साथ संग उड़ा के मत ले जाना। क्यों? क्योंकि ये यहाँ की एक याद है, यह यहाँ की एक मेमोरी है और यहाँ लोग जो आते हैं वो अपने यादों में उनको याद करते हैं। अगर आप उसको आपके साथ उड़ा ले जाओगे तो ये कुछ यहाँ लोग शोक मनाने नहीं आएँगे। ध्यान रखना, कोयल गा सकती है किंतु उसकी गाने की राग रोने वाली हो। वो ऋतुराज वसंत को या परमेश्वर को प्रार्थना करता है कि कोयल यहाँ आके भले गाए, लेकिन यहाँ पे वो मधुर घी संगीत नहीं, मधुर गीत नहीं, लेकिन रोने का गीत गाए, मतलब उसकी आवाज़ में भी दर्द होना चाहिए, वो खुशी के जो अफसान हैं वो दिखा ये नहीं।
भंवरे भी गुंजार कर सकते हैं, पर इस गुंजार में कष्ट की झलक होनी चाहिए। भंवरे जो गुंजार करते हैं, भंवरे जो भ्रम पैदा जो भ्रमर करते हैं और उसकी जो आवाज़ आती है तो वो जो गुंजार है उसमें वो मधु, उसमें भी मधुर आवाज़ नहीं होनी चाहिए। लेकिन हमारे जो स्वातंत्र सेनानी थे, जो हज़ारों लोग यहाँ जो गोलीबारी में, Jallianwala Bagh में गोलीबारी में जो उनको धोखाधड़ी से जो गोलीबारी की गई, उसमें जो मारे गए, उन उन लोगों ने जो कष्ट सहा है, वो कष्ट की झलक इसमें होनी चाहिए। So next four stanzas we will study in the next session. Till that, have a good day, take care, bye.